लेकिन मैं राजपूत नहीं हूँ, मैं मानव हूँ, मैं इंसान हूँ और मैं किसी भी आज तक किसी भी जाति का मैं संगठन का कोई सदस्य नहीं हो, इसकी तो हम गारंटी नहीं दे सकते हैं।
फ्री।
लेकिन करप्शन पर नियंत्रण हो भी रहा है और होगा। बेलगाम भ्रष्ट अधिकारी को नहीं होने देंगे। हम लोगों को जगाएंगे और जब हम जागेंगे, आम जनता जागेगी तो भ्रष्ट अधिकारी को कोसी छोड़ना होगा।
ये धन बल और बाहुबल की बात होती है इसमें, आप क्या हैं? आप धनबली हैं या बाहुबली या दोनों?
दलित है, पिछड़े है, गरीब है, उनके मदद पहुंचाने के लिए मैंने अपना पूरा का पूरा जीवन, अच्छे आदमी, सामाजिक लोग, आरटीआई व social worker, doctor, engineer, professor, सेवानिवृत्त जज जब तक राजनीति में नहीं आएंगे तो सारी बात बेकार है।
तक जीवन मात्र
करप्शन फ्री कोसी, भ्रष्टाचार मुक्त कोसी हो, यह बीमारी इसी में समाप्त हो जाएगा।
विधान परिषद चुनाव, बिहार का विधान परिषद चुनाव जिसे mlc कहते हैं बिहार में, उनका अभी चुनाव होने वाला है, आगामी चुनाव है, आगे चुनाव होने वाला है। अभी मैं कोसी क्षेत्र में बैठा हुआ हूं, कोसी क्षेत्र में त्रिवेणीगंज में मैं बैठा हुआ हूं, सुपौल डिस्ट्रिक्ट में। सुपौल में, सुपौल कोसी के अंतर्गत आता है और कोसी क्षेत्र में वर्तमान में mlc हैं नूतन सिंह। और मैं बता दूं अभी जो आगामी चुनाव है और उसमें जो वोट करते हैं, मैं आपको एक बार बता दूं कि वोट इनमें कौन करते हैं। इनमें वोट जो अभी चुनकर प्रतिनिधि आए हैं, मुखिया, वार्ड सदस्य, ये सब इनमें चुनाव में वोट करेंगे। आप अभी मेरे साथ में देख पा रहे हैं एक निर्दलीय कैंडिडेट, mlc के निर्दलीय कैंडिडेट anil kumar singh। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे SM News Live में। सर
ये आपके लिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सर सबसे पहला मेरा सवाल रहेगा कि आप अपनी पारिवारिक और शैक्षणिक पृष्ठभूमि बताएं हमें, क्या शैक्षणिक और पारिवारिक पृष्ठभूमि रही है आपकी?
देखिए, मैं anil kumar singh supaul जिला का सुपौल प्रखंड अंतर्गत बरेल गांव का निवासी हूं। मैं मध्यम वर्गीय परिवार से हूं और मेरे दादा स्वतंत्रता सेनानी थे। हमारी शैक्षणिक योग्यता भागलपुर विश्वविद्यालय से समाजशास्त्र में मास्टर डिग्री है और हमने ये मास्टर डिग्री प्राप्त करने के बाद मजबूरी में नहीं बल्कि शौक से मैं सामाजिक कार्य को अपनाया हूँ।
अच्छा, अच्छा।
क्योंकि मेरी पत्नी हाई स्कूल की शिक्षिका है, इसलिए जीवन यापन करने के लिए एक पक्ष को वेतन मिलता है। हमने अपने पूरा का पूरा जीवन समाज के लिए लगा दिया है, इसलिए और समाजशास्त्र से मैं मास्टर डिग्री भी प्राप्त किया हूँ और मैं समाज में जो दलित है, पिछड़े है, गरीब है, उनके मदद पहुंचाने के लिए मैंने अपना पूरा का पूरा जीवन दान दे दिया हूँ।
सर, जैसा कि मुझे पता है और समाज में भी आप जाने जाते हैं, आप आरटीआई कार्यकर्ता हैं, तो सर आप आरटीआई कार्यकर्ता हैं तो आप आरटीआई के थ्रू क्या सब किए आप समाज के लिए?
देखिए, कोसी प्रमंडल में मेरा जन्म स्थान है। दुर्भाग्य है कि हम लोग कोसी के निवासी हैं। कोसी एक ऐसा क्षेत्र है कि प्रकृति ने जितना हमें दुख नहीं दिया है, उससे ज़्यादा दुख यहाँ के भ्रष्ट पदाधिकारियों ने कोसी के निवासियों को दिया है। कोसी सोने की चिड़िया भ्रष्ट पदाधिकारियों ने कहता है। हमने महसूस किया, कोसी निवासी होने के कारण महसूस किया कि कोसी में सबसे बड़ी बीमारी है भ्रष्टाचार, और भ्रष्टाचार पर प्रहार करने के लिए, उस पर नियंत्रण करने के लिए एकमात्र हथियार है आरटीआई। इसीलिए हमने आरटीआई कार्यकर्ता की हैसियत से हमने कोसी के भ्रष्टाचार अधिकारियों पर लगाम लाने का दिन रात लगभग 30 वर्षों से प्रयास कर रहे हैं।
अच्छा सर, आप एक अभियान चलाए हुए हैं, भ्रष्टाचार मुक्त हो कोसी, तो सर इसके पीछे आपकी क्या मंशा है?
देखिए, भ्रष्टाचार मुक्त कोसी जागरूकता अभियान, जबकि यह कार्यक्रम सरकार को चलाना चाहिए, सरकार कानून में चलाती है, कागज पर चलाती है, धरातल पर नहीं चलाती है।
जी जी,
इसीलिए हम लोगों ने आरटीआई कार्यकर्ता के हैसियत से, सामाजिक कार्यकर्ता के हैसियत से पूरे कोसी प्रमंडल में, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा में आम लोगों को जागरूक करते हैं भ्रष्टाचार के खिलाफ। हम चाहते हैं करप्शन फ्री कोसी बने। जब तक करप्शन फ्री कोसी नहीं बनेगा तब तक यहाँ के आम निवासी, यहाँ के जो मूल निवासी है वह पिछड़े रहेंगे, गरीब रहेंगे, उनका पलायन होगा, उनका बाल बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ेगा और भ्रष्ट पदाधिकारी जो बाहर से आते हैं और जो सोने की चिड़िया समझ करके इस जगह को करते हैं। आपको मैं बता दूं, यह कोसी एक ऐसा इलाका है, आप लोग महसूस नहीं करते होंगे, जो पदाधिकारी यहाँ एक बार चले आते हैं तो बार बार आते हैं, चार बार पांच बार। जो बीडीओ बन करके आए हैं तो वह एसडीओ, डीडीसी और डीएम बन करके आए हैं।
कमाने का अच्छा अड्डा है क्या?
ये ये कमान, जब इस इलाके में कोई सुविधा नहीं है, कोई बड़ा इंस्टीट्यूट नहीं है, मेडिकल कॉलेज नहीं है, इंजीनियरिंग कॉलेज कुछ नहीं, पढ़न पढ़ने का सुविधा नहीं है, फिर भी यहाँ पर अफसर रहने के पीछे यही कारण है कि कोसी के लोगों को लड़ाना और उस लड़ाने में आप आर्थिक शोषण करके के अपने परिवार को करोड़पति बनाना।
अच्छा सर, एक क्वेश्चन रहेगा मेरा, आप आरटीआई कार्यकर्ता हैं, आरटीआई में आप अच्छा कर रहे हैं, तो फिर राजनीति में आने का क्या रीजन है? राजनीति में आप क्यों आना चाहते हैं फिर?
देखिए, हम लोग समझते थे कि राजनीतिक सेवा के लिए लोग राजनीति करते हैं, लेकिन दुर्भाग्य है कोसी में राजनीतिक राजनीतिक नहीं करते हैं, समाज का सेवा नहीं करते हैं, कंट्रैक्टर है, वह ठेकेदारी करते हैं, पूंजी बिना पूंजी का करोड़पति का काम करते हैं। जितने ठेके राजनीति करने वाले लोग हैं या उनके इर्द गिर्द जो भी लोग हैं, सभी लोग कंट्रैक्टर है और कोसी को लूट करके वह करोड़पति बने। हम लोगों को अब लगता है कि जब तक अच्छे आदमी, सामाजिक लोग, आरटीआई वह social worker, doctor, engineer, professor, सेवानिवृत्त जज जब तक राजनीति में नहीं आएंगे तो सारी बात बेकार हो जाएगी। इसलिए हम लोग स्वयं आए हैं और लोगों को, समाज में अच्छे लोगों को प्रेरित करते हैं कि आप राजनीति में आइए, नहीं तो राजनीतिक में जो अभी कंट्रक्टर जो हो गया है वह लीडर, वह हम लोगों के समाज के लिए बहुत बड़ा दुर्भाग्य है।
अच्छा सर, बीते दिन याद आ रहा है, बीते दिन आप जेल गए हुए थे, क्या रीजन था सर, जेल जाने का क्या रीजन था?
एकदम स्पष्ट रीजन है कि भ्रष्टाचारियों का एक गिरोह है। जब हम लोग उस पर प्रहार करते हैं तो निश्चित रूप से उसका एकमात्र हथियार बचता है जेल। हम नहीं गए हैं, हमारे जितने साथी हैं, जितने आरटीआई के लोग हैं, जितने समाज की कुव्यवस्था का विरोध करते हैं, सारे के सारे लोगों को जेल में बंद कर दिया जाता है। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हम लोग इससे डरने वाले नहीं हैं। हमने जेल में गया तो जेल की भी व्यवस्था को सुधारने का काम किया। आपको जानकारी होनी चाहिए कि जेल में मानसिक रोगी थे और वह जेल के पदाधिकारी उन्हें मानसिक रोगी को सामान्य कैदी मान करके उनके साथ न्याय नहीं कर रहे थे। हमने प्रशासन के, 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 के पास मामला पहुंचाया। प्रशासन के पास मामले जाने के बाद सुपौल जेल में छः कैदी का डॉक्टर के द्वारा मेडिकल चिकित्सक इलाज चल रहा है। एक ऐसे कैदी हैं जो दो वर्ष तीन दिन जेल में रहे, जय कुमार, फर्जी नाम, फर्जी पता और फर्जी एड्रेस पर जेल भेजा गया है। राघोपुर थाना कांड संख्या चौंतीस बट्टे बीस बीस। और हम जेल से निकलने के बाद उसकी न्यायिक लड़ाई लड़े और हमने तेईस हाँ तेईस फरवरी को हमने उन्हें जेल से रिहा करके उनके माता पिता को बीरपुर में भेजे।
न्याय दिलाया आपने,
इसीलिए जेल भी जाएंगे तो हम लोग वहाँ भी समाज का सुधार का काम करेंगे और हम लोगों के लिए जेल और बाहर बराबर है, अपराध नहीं करते हैं, इसीलिए हम लोगों को जेल जाने का कोई गम नहीं है।
मतलब अपराध नहीं करते हैं लेकिन यहाँ के जो अपराधी हैं वो आपको जेल भिजवाना चाहते हैं ना, ये ये है।
जी हाँ, भ्रष्टाचारी
अच्छा सर, एक भ्रष्टाचारी। अच्छा सर, एक बात बताइए, लोग दल में जाके दलीय नेता बनना चाहते हैं, है ना, दल से चुनाव लड़ना चाहते हैं, लेकिन आप निर्दलीय, निर्दलीय क्यों सर?
नहीं, हम निर्दलीय नहीं, हम सर्वदलीय हैं। दल में जाने के बाद जब ये लोग दल के राजनीति करते हैं, आजकल दल की जो सामाजिक व्यवस्था थी प्रजातंत्र की, उसका दुरुपयोग हो रहा है। दल में जाने के बाद एक दूसरे का लोग विरोध करने लगते हैं। कोई भी दल अगर सही काम करता है तो दूसरा उसका विपक्षी दल विरोध करता है, और विपक्षी अगर सही करता है तो सत्ताधारी दल भी। इसलिए दल में लोगों का विश्वास टूटते जा रहा है। हम दलीय नहीं हैं, सर्वदलीय है।
अच्छा,
ऐसे लोगों के हम खड़े हैं जो पीड़ित हैं, जो कमजोर है, जो आम आदमी है, जो दिन रात पसीना करके जाता है और कोर्ट में जा करके वह बड़े लोगों के चंगुल में फंस करके न्याय की भीख मांगता है। हम गरीबों, शोषित समाज के वंचित लोगों के लिए हम सर्वदलीय उम्मीदवार बनकर इस चुनाव में आए।
क्या बात है। अच्छा सर, एक चीज मैं पूछना चाहूँगा और मैं आपको भी बताना चाहूँगा कि अभी मैं कोसी में हूँ और यहाँ के जो प्रत्याशी हैं अभी mlc के वर्तमान में, वो नूतन सिंह हैं। और अभी निर्दलीय आपने देखा, अभी निर्दलीय से ये anil kumar singh प्रत्याशी हैं, आप चुनाव लड़ना चाहते हैं। और एक कैंडिडेट हैं अजय कुमार सिंह। सर मेरा एक सवाल है, सीधा सा सवाल है सर, सभी राजपूत चुनाव में आना चाह रहे हैं सर, क्या रीजन है? सभी राजपूत आ जाएंगे तो लोग क्यों वोट करें आपको? अगर सब राजपूत इस चुनाव में आ रहे हैं तो लोग क्यों वोट करें आपको?
निश्चित रूप से यह चुनाव अजीब स्थिति में फंस गया। जात के आधार पर तीनों राजपूत उम्मीदवार है, जबकि मतदाताओं की संख्या राजपूतों को नगण्य है। लेकिन मैं राजपूत नहीं हूँ, मैं मानव हूँ, मैं इंसान हूँ और मैं किसी भी आज तक किसी भी जाति का, मैं संगठन का कोई सदस्य नहीं है। हाँ, यह बात सत्य है कि अन्य जो दो उम्मीदवार हैं, वह क्षत्रिय संघ हो या अन्य जितने जातीय संघ हो या धर्म का संगठन हो, उनके वे लोग आगे बढ़ कर के हिस्सा लेते हैं। हम मानव हैं, हम सामाजिक लोग हैं, हम सिर्फ एक ही जात है, गरीब दलित शोषित का हम जात हैं।
मतलब आप राजपूत नहीं मानते?
नहीं, राजपूत
एक, एक, एक कास्ट में बंद के नहीं रहना चाहते।
नहीं, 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 हमको वह पैतृक चीज है, लेकिन हम जन्म से हम मानव हैं, जन्म से हम इंसान हैं, हम कर्म से इंसान हैं।
अच्छा सर, एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आप mlc के चुनाव के लिए तैयार हैं, आप लड़ेंगे चुनाव, तो सर mlc का जो चुनाव होता है ये धन बल और बाहुबल की बात होती है, इसमें आप क्या हैं? आप धनबली हैं या बाहुबली या दोनों हैं आप?
देखिए, मैं आपको दो बात बता देना चाहता हूँ। mlc में जो अभी दो उम्मीदवार चुनाव में घूम रहे हैं, दोनों बाहुबली और धनबली जरूर हैं, लेकिन न मैं बाहुबली हूँ न धनबली हूँ, मैं कर्मबली हूँ और आत्मबली हूँ। और मैं इस बार यह एहसास करा दूंगा बिहार के तमाम लोगों को, जो धन और बल पर विश्वास करते हैं, वह कोसी के मतदाताओं इस विश्वास को तोड़ देगा और कहेगा कि जो कर्म करेगा वही जाएगा बिहार विधान परिषद, जो जिसका आत्मबल है। और आत्मबल और कर्मबल के सामने बाहुबली और धनबली बेकार हो जाता है। सिर्फ उसके खिलाफ हिम्मत होना चाहिए लड़ने का। हमने उसके खिलाफ लड़ने का काम कर रहे हैं और यह विश्वास दिला देते हैं कि कर्म महान होता है। हम 30 वर्ष से जनता की सेवा करते हैं, बहुत उम्मीदवार को पता भी नहीं होगा।
यही आरटीआई के थ्रू।
ये आरटीआई के थ्रू मेरा संगठन चल रहा है कोसी प्रमंडल में, 3 जिला में 34 तो प्रखंड है, 475 पंचायत है। सुपौल जिला में 174, सहरसा जिला में 141, मधेपुरा में 160 और हम 475 पंचायत में हमारे जो आरटीआई के सोशल वर्कर है काम कर रहे हैं और हम भी 475 पंचायत में हम घूम चुके हैं और ज़िंदगी भर तो घूमते ही रहते हैं। मेरे लिए कोसी प्रमंडल नया नहीं है, मेरे लिए कोई आशियाना नहीं है, मेरा यह कर्म क्षेत्र है कोसी।
तो मतलब लगता है कि जो प्रत्याशी हैं मतलब वोट करेंगे आपको?
निश्चित रूप से इसमें वार्ड सदस्य, पंचायत समिति, मुखिया और जिला परिषद इसके मुख्य मतदाता है। और आपको हम विश्वास दिलाते हैं कि हम जो चुनाव लड़ते हैं हम उनको सम्मान करते हैं, हम जा कर के सम्मान करते हैं। अन्य जो लोग चुनाव कर रहे हैं उनको बुलाते हैं, हम उनके जनप्रतिनिधि के दरवाजे पर दस्तक देते हैं और उन्हें कहते हैं कि आपका क्या अधिकार है मान सम्मान के लिए। कोई अगर चाहता है कि अगर धन बल के आधार पर हम चुनाव जीत जाएंगे तो इस बार उन्हें मुंह की खानी पड़ेगी कि कोई भी उम्मीदवार के सामने में धन बल बेकार हो जाएगा, उसके पास उनके सम्मान ज़्यादा महत्व है। हम सम्मान देते हैं और सम्मान हमके भूखा हैं। हम
अच्छा सर, एक चीज़, चलिए ठीक है, आप सम्मान दे रहे हैं, तो सर मुद्दा क्या है आपके पास, किस मुद्दों, किन मुद्दों को लेकर आप चुनाव में उतरे हैं अभी?
एकमात्र मुद्दा है करप्शन फ्री कोसी, भ्रष्टाचार मुक्त कोसी हो। यह बीमारी इसी में समाप्त हो जाएगा। जब तक हम भ्रष्टाचार मुक्त कोसी नहीं होंगे तब तक सारा का सारा योजना, सरकार की जितनी सारी योजनाएं चलती है गरीबों के लिए, इंदिरा आवास हो कि मनरेगा हो कि मजदूर के लिए हो कि स्कूल के बच्चे के लिए पढ़ाई के लिए हो कि स्वास्थ्य के लिए हो, जितनी सारी योजनाएं हैं सब में करप्शन है। करप्शन फ्री हो जाएगा, सबको सरकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। कोई बिचौलिया पैसा नहीं लेगा गरीबों के इंदिरा आवास के लिए, कोई बिचौलिया पैसा नहीं लेगा मजदूरों के लिए मनरेगा में, कोई स्कूल में, सरकारी स्कूल में पढ़ने पढ़ाई होगी, कोई प्राइवेट विद्यालय नहीं जाएंगे। सरकारी अस्पताल चले, सरकारी अस्पताल चले, सरकारी स्कूल चले, सरकार की योजना चले। कब? जब करप्शन फ्री कोसी हो, होगा तब।
फ्री होगा तो। तो क्या लग रहा है सर, आपके आने के बाद क्या करप्शन फ्री होगा कोसी?
देखिए, करप्शन फ्री हो इसकी तो हम गारंटी नहीं दे सकते हैं, लेकिन करप्शन पर नियंत्रण हो भी रहा है और होगा। बेलगाम भ्रष्ट अधिकारी को नहीं होने देंगे। हम लोगों को जगाएंगे और जब हम जागेंगे, आम जनता जागेगी तो भ्रष्ट अधिकारी को कोसी छोड़ना होगा। ईमानदार पदाधिकारी कोसी में रहेंगे, भ्रष्ट अधिकारी कोसी छोड़ो आंदोलन हम चलाएंगे। हम जनप्रतिनिधि के बनने के बाद सबसे पहला काम होगा कि कोसी परिमंडल में उसी पदाधिकारी का पोस्टिंग होगा जिसका सीआर बेहतरीन होगा, जिसका कार्य इतिहास अच्छा होगा।
अच्छा अच्छा
भ्रष्ट अधिकारी कोसी छोड़ो आंदोलन हम चलाएंगे।
अच्छा सर, अच्छी बात है। मैं भी चाहूँगा ये कोसी क्षेत्र जो है वो भ्रष्टाचार मुक्त हो। सर मुकाबला बहुत कड़ा है, बहुत कड़ा है मुकाबला, उसके बीच आप उतरे हैं चुनाव में, कितनी जीत की कितनी आशंका लग रही है आपको?
सौ में सौ प्रतिशत हम दिल में जगह बनाए हुए हैं। हम वार्ड सदस्य के दिल में, उससे जो मतदाता है, मुखिया, जनप्रतिनिधि, दिल में अपनी जगह बना है कर्म के आधार पर। हम उनके हर सुख दुख में उनके साथ हैं। हम साथ हैं तो निश्चित रूप से जीत हमारी सुनिश्चित है।
बिल्कुल, मैं मैं भी चाहूंगा सर आप जीत के आए और कोसी जो है, हमारा जो कोसी क्षेत्र है, ये सीमांचल और ये कोसी, ये क्षेत्र भ्रष्टाचार मुक्त हो, जैसा कि अभी सर से बात हो रही थी anil kumar singh से। इनका कहना है कि ये आ रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि भ्रष्टाचार मुक्त हो सके कोसी। और आप भी चाहते होंगे कि हमें रुपए ना देना पड़े, अगर आप कहीं काम करवाने जाते हैं, आपको कोई काम होता है सरकारी में, दफ्तर में, कहीं भी, तो आप भी चाहते होंगे कि आपको रुपए ना देना पड़े, ऐसे काम हो जाए। तो ऐसे तब होगा जब इनके जैसे अगर प्रत्याशी आपके बीच, हमारे बीच आते हैं। मैं भी चाहूंगा आप mlc chunav लड़ रहे हैं, आप जीत कर आएं, और शुभकामनाएं भी है SM News Live के तरफ से आपको कि आप कोसी में mlc के तरफ से mlc का चुनाव जीत कर आए। मैं हूं रिंकेश, आप देख रहे थे SM news। धन्यवाद।